जिस वक्त बिलियम हर्शल इंग्लेंड में अपने पार्लर में बैटका इंफ्रारेड रोशनी की खोच कर रहे थे, जोसेफ फ्रॉन हॉफर नाम का एक नौजवान लड़का बहुत बुरे हालातों में काम कर रहा था। वो जहरीले केमिकल से भरी कड़ाई के पास खड़े होकर हर वक्त उसे चलाता रहता था। जोसेफ ग्यारा साल की उम्र में ही अनाथ हो गया था और उसे जम कर काम लेने वाले वाईशिल बगन नम के आदमी की देखरेक में छोड़ा गया था, जो शाही शीशे बनाने का काम करता था। उसने जोसेफ को स्कूल नहीं जाने दिया। इसके बज़ाए जोसेफ दिन में शीशे बनाने वाली वक्शॉप में काम करता और रात को मालिक के घर का काम निप्टाता। जल्दी करो बेवकूफ और याद रहे पढ़ाई की जरूरत नहीं है। फिर जोसेफ को एक मौका हाथ लगा। वाइशल बगर का घर किर गया।